नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा hindi parakh में आपका स्वागत है। आज की क्लास में भारत दुर्दशा नाटक से संबंधित 100 एमसीक्यू का अभ्यास कराया जाएगा। भारत दुर्दशा नाटक में पराधीन देश की दुर्दशा का चित्रण है। दुर्दशा पर दुख प्रकट किया गया है। अंग्रेजों के शासन में बढ़ती महंगाई, टैक्स, शोषण, दमन और अतीत के गौरव का स्मरण किया गया है। पहला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र नाटक भारत दुर्दशा में कवि वचन सुधा का जिक्र किस पात्र द्वारा किया गया है? भारत दुर्दशा जो नाटक है वह भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित है और इस नाटक में भारतेंदु हरिश्चंद्र के पत्रिका कवि वचन सुधा का जिक्र किस पात्र द्वारा किया गया है? सही उत्तर है डिसलॉयल्टी। कवि वचन सुधा पत्रिका 18 वर्ष की उम्र में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने 1868 ईस्वी में निकाली, 1868 ईस्वी में निकाली और 18 वर्ष की उम्र में निकाली है। और भारतेंदु का जन्म हुआ है 1850 ईस्वी में हुआ है। तो यहाँ पर देख रहे हैं 18 वर्ष का अंतर है। और इसके बाद 1873 में, 1873 में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हरिश्चंद्र मैगजीन पत्रिका निकाली, जिसे बाद में हरिश्चंद्र चंद्रिका कर दिया गया। दूसरा प्रश्न है, हिंदी नाटक के इतिहास में राष्ट्रीय चेतना का प्रथम नाट्य आलेख है, प्रथम नाट्य रूपक है। सही उत्तर है भारत दुर्दशा। भारत दुर्दशा नाटक में किसका मंगलाचरण किया गया है? सही उत्तर है कृष्ण कल्कि अवतार का मंगलाचरण किया गया है। भारत दुर्दशा नाटक के पहले अंक का स्थान कहाँ है? भारत दुर्दशा नाटक में कुल 6 अंक है, तो पहला अंक जो है उसका स्थान क्या है? सही उत्तर है बीथी। दूसरा अंक में श्मशान, टूटे फूटे मंदिर का जिक्र है। तीसरा अंक में मैदान का है और चौथा जो अंक है वह कमरा अंग्रेजी सजा हुआ। भारत दुर्दशा नाटक के पांचवें अंक का स्थान कहाँ है? सही उत्तर है किताब खाना। नाटक के किस अंक में स्थान श्मशान, टूटे फूटे मंदिर का प्रयोग किया गया है? सही उत्तर है दूसरा अंक में। भारत दुर्दशा नाटक के छठे अंक का स्थान कहाँ है? भारत दुर्दशा नाटक में कुल 6 अंक हैं, तो छठा अंक का स्थान कहाँ है? सही उत्तर है गंभीर वन का मध्य भाग। रोहु सब मिलके आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाए, इस गीत को कौन गाता है? सही उत्तर है योगी गाता है। अगला प्रश्न है, रोहु सब मिलके आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई, उपयुक्त गीत की प्रकृति क्या है? झूमर, लावणी, गजल, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है लावणी।
अंग्रेज राज सुख साज सजे सब भारी, पै धन विदेश चली जात है यह अति ख्वारी। यह पंक्ति भारत दुर्दशा के किस अंक में है? यह पंक्ति पहला अंक में है। अगला प्रश्न है, भारत दुर्दशा नाटक का नायक कौन है? भारत दुर्दशा नाटक का नायक है भारत। भारत दुर्दशा नाटक का उपनायक कौन है? भारत दुर्दशा नाटक का उपनायक है भारत भाग्य और भारत नायक है। भारत दुर्दशा नाटक के खलनायक कौन है? भारत दुर्दशा नाटक के खलनायक है भारत दुर्दैव। भारत दुर्दशा नाटक के सह खलनायक कौन है? डिसलॉयल्टी, सत्यनाश, फौजदार, अंधकार, रोग, आलस्य, मदिरा, उपयुक्त सभी। सही उत्तर है उपयुक्त सभी। भारत दुर्दशा नाटक के सह खलनायक है डिसलॉयल्टी, सत्यनाश, फौजदार, अंधकार, रोग, आलस्य, मदिरा और खलनायक है भारत दुर्दैव। तो रोग, आलस्य, मदिरा, अंधकार ये सारे क्या है? अमूर्त हैं और इस पर मानवीय क्रियाकलाप का आरोपण किया गया है इस नाटक में। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने गौरवशाली आतिथ्य के बावजूद दीनहीन मृतप्राय वर्तमान का मूल कारण किसे माना है? सही उत्तर है आपसी कलह। भारत दुर्दशा के किस अंक में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अंग्रेजों द्वारा भारत से धन लूटकर ले जाने की चिंता जताई है? सही उत्तर है पहले अंक में। भारत दुर्दशा नाटक के किस अंक में भारत का प्रवेश होता है? सही उत्तर है दूसरे अंक में। भारत दुर्दशा नाटक के पात्र परिचय और नाटक का जो सारांश है इसका वीडियो बना हुआ है, आप प्ले लिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। नाटक भारत दुर्दशा में फटे कपड़े पहने, सिर पर अर्ध किरीट यानी मुकुट, हाथ में टेकने की छड़ी, शिथिल अंग किसके रूप की व्याख्या है? सही उत्तर है भारत। अगला प्रश्न है, को नहीं पकड़त मेरो हाथ, बीस कोटि सुत होत फिरत मैं हाय हाय होए अनाथ। यह गीत नाटक के किस अंक में गाया गया है? सही उत्तर है दूसरे अंक में यह गीत गाया गया है। भारत दुर्दशा नाटक के दूसरे अंक में को नहीं पकड़त मेरो हाथ किसके द्वारा गाया जाता है? सही उत्तर है भारत, भारत के द्वारा गाया जाता है। भारत दुर्दशा नाटक के दूसरे अंक में भारत मंच पर प्रवेश करता है और इस गीत को गाता है, को नहीं पकड़त मेरो हाथ, और शिथिल अंग है वह सहायता के लिए भारत पुकार करता है।
भारत को अपनी दुर्दशा देखकर किसकी याद आती है? सही उत्तर है श्री कृष्ण की याद आती है। भारत दुर्दशा नाटक में पात्रों की कुल संख्या कितनी है? भारत दुर्दशा नाटक में पात्रों की कुल संख्या उन्नीस है। भारत दुर्दशा नाटक संस्कृत के किस नाटक की प्रतीकात्मक शैली से प्रभावित है? सही उत्तर है प्रबोध चंद्रोदय। भारत दुर्दशा नाटक में किस रस की प्रधानता है? वीर रस, करुण रस, उपरोक्त दोनों, रौद्र रस। सही उत्तर है उपरोक्त दोनों। भारत दुर्दशा नाटक में वीर रस और करुण रस की प्रधानता है। भारत दुर्दशा नाटक में कुल कितने अंक हैं? इस नाटक में कुल छह अंक हैं। इस नाटक में कुल कितने गीत हैं? भारत दुर्दशा नाटक में कुल गीतों की संख्या पंद्रह है। भारत दुर्दशा नाटक को भारतेंदु ने किस नाम से पुकारा है? नाट्य रासक, नाट्य रूपक, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। भारतेंदु ने भारत दुर्दशा नाटक को नाट्य रासक के नाम से पुकारा है और यह नाट्य रूपक भी है, लेकिन भारतेंदु ने इसे नाट्य रासक के नाम से पुकारा है। आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह कौन हैं? आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सूच्य अग्रम नैवम दास्यामि बिना युद्धेन केशव। सूच्य अग्रम नैवम दास्यामि बिना युद्धेन केशव, यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? यह कथन दुर्योधन के द्वारा कहा गया है और भारत इस कथन को याद करता है दूसरे अंक में। महाभारत का प्रसंग है, सूच्यग्रम नैवम दास्यामि बिना युद्धेन केशव, हे कृष्ण बिना युद्ध के सुई के नोक के बराबर भी जमीन नहीं दूंगा, दुर्योधन कहता है और इस कथन को भारत दूसरे अंक में याद करता है। अरे पामर डैश तेरे उत्पन्न हुए बिना मेरा क्या डूब जाता था, उपरोक्त कथन में रिक्त स्थान भरिए। यहाँ अरे पामर के बाद जयचंद होगा। अरे पामर जयचंद तेरे उत्पन्न हुए बिना मेरा क्या डूब जाता था। यहाँ पर भारत याद करता है जयचंद के देशद्रोह को। हाय अब मुझे कोई शरण देने वाला नहीं, माता राजेश्वरी विजयनी मुझे बचाओ। उपरोक्त वाक्यों में भारत किसे अपनी रक्षा के लिए पुकारता है? सही उत्तर है महारानी विक्टोरिया। जब किसी व्यक्ति का साहस और स्वाभिमान पूरी तरह नष्ट हो जाता है तब व्यक्ति कायर होकर किसका सहारा लेता है? लोभ का, निर्लजता का, अंधकार का, आशा का। सही उत्तर है निर्लजता का।
जब अपनी व्यथा में डूबकर भारत मूर्छा खाकर गिरता है तो उसके प्राण बचाने कौन आता है? निर्लजता, आशा, ए और बी दोनों, कोई नहीं। सही उत्तर है ए और बी दोनों। जब भारत मूर्छा खाकर गिरता है तो निर्लजता और आशा प्राण बचाने आता है। अगला प्रश्न है, जांघिया सिर खुला ऊंची चोली दुपट्टा ऐसा गिरता पड़ता था कि अंग खुले सिर खुला खनगियों का सा वेश। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भारत दुर्दशा नाटक में यह किसके रूप का वर्णन किया है? सही उत्तर है निर्लजता का। निम्न में से कौन लड़की के वेश में है? सही उत्तर है आशा। अगला प्रश्न है, भारत दुर्दशा नाटक में डिसलॉयल्टी का क्या अर्थ है? डिसलॉयल्टी का अर्थ है देशद्रोह। अगला प्रश्न है, भारत दुर्दशा के अमूर्त पात्र हैं आलस्य, मदिरा, अंधकार, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अमूर्त पात्र का मतलब है यहाँ पर जो पात्र निराकार रूप में है और उसका मानवीकरण किया गया है आलस्य का, मदिरा का, अंधकार का। सही उत्तर है उपरोक्त सभी। प्रश्न है, भारत दुर्दशा के अमूर्त पात्र हैं भारत, निर्लजता, आशा, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है उपरोक्त सभी। भारत दुर्दशा के अमूर्त पात्र हैं भारत, निर्लजता और आशा। भारतेंदु युग का दस्तावेज भारतेंदु के किस नाटक को कहा गया है? सही उत्तर है भारत दुर्दशा को। दुर्दशा के मूर्त पात्र हैं। सही उत्तर है एडिटर। भारत दुर्देव नाटक के किस अंक में प्रवेश करता है? सही उत्तर है तीसरा अंक में प्रवेश करता है। भारत दुर्दशा के जो पात्र परिचय है और छह अंक इसमें है और छह अंक का जो दृश्य योजना है और उसका जो इस नाटक का जो सार तत्व है, सारांश है, इससे संबंधित वीडियो बना हुआ है। आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने नाटक में किसे भारत दुर्देव के रूप में चित्रित किया है? अंग्रेज शासकों को, आपसी विवाद को, मुस्लिम शासक को, ए और बी दोनों। सही उत्तर है ए और बी दोनों। भारत दुर्देव अंग्रेज शासकों के रूप में और आपसी विवाद के रूप में चित्रित किया गया है। क्रूर आधा क्रिस्तानी आधा मुसलमानी वेश, हाथ में नंगी तलवार, यह किसके रूप को दर्शाया गया है भारत दुर्दशा नाटक में? सही उत्तर है भारत दुर्देव। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने मुस्लिम और अंग्रेजी शासकों को किसके रूप में चित्रित किया है? सही उत्तर है भारत दुर्देव। खिड़की पर नाटक के किस अंक में भारत के दुर्दशा के कारणों का उल्लेख है?
सही उत्तर है पहले अंक में भारत के दुर्दशा के कारणों का वर्णन किया गया है। इस नाटक में मुसलमान भारत को क्या कहते हैं? हिंदू, वफादार, काफिर, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है काफिर। अंग्रेज भारत को क्या कहते हैं? इस नाटक में अंग्रेज भारत को काला कहते हैं। काफर काला नीच पुकारूं तोड़ू पैर और हाथ, इस पंक्ति में काफर काला नीच किसे पुकारा गया है? सही उत्तर है भारत को पुकारा गया है। फौजदार का नाम क्या था? फौजदार का नाम सत्यानाश था। भारतेंदु सत्यानाश फौजदार के संवादों के माध्यम से क्या बताना चाहते हैं? देश का सत्यानाश का कारण। भारतेंदु भारत के सत्यानाश का पहला कारण क्या बताते हैं? सही उत्तर है धर्म के नाम पर बंटवारा। भारतेंदु के अनुसार हिंदू समाज के कूपमंडूक बनने का क्या कारण है? सही उत्तर है विदेश यात्रा पर रोक। निम्न में से कौन भारत दुर्देव की सेना में शामिल था? सही उत्तर है उपरोक्त सभी। भारत दुर्देव की सेना में फूट, डाह, लोभ, भय, उपेक्षा, स्वार्थपरता, पक्षपात, हठ, शोक ये सारे सेना में शामिल थे। भारतेंदु ने व्यापार के खत्म होने का मुख्य कारण किसे बताया है? लोभ को, उद्यमिता का अभाव, संतोष, ए, बी और सी दोनों। सही उत्तर है बी और सी दोनों। उद्यमिता का अभाव और संतोष को बताया है। अरे उपजा ईश्वर कोप से मुझे तुम सहज न जानो जी, मुझे एक राक्षस मानो जी, यह गीत किसके द्वारा गाया गया है? यह गीत भारत दुर्देव के द्वारा गाया गया है। बीच में नील ने भी नील बनकर अच्छा लंका दहन किया, यह कथन किसका है? यह कथन सत्यनाश फौजदार का है। राजा प्रजा सबको अपना चेला किसे बना लिया? भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित भारत दुर्दशा नाटक में राजा प्रजा सबको अपना चेला किसे बना लिया? सही उत्तर है संतोष। रोग तथा आलस्य का प्रवेश नाटक के किस अंक में है? रोग तथा आलस्य का प्रवेश नाटक के चौथे अंक में है। किसके बदौलत ओझा, दर्शनीय, पंडित, सिद्ध लोगों को ठगने का काम करते हैं?
सही उत्तर है रोग। महाराज, भारत तो अब मेरे प्रवेश मात्र से मर जाएगा, घेरने का कौन काम है? यह कथन किसका है? कथन रोग का है। डॉक्टरों के द्वारा रोग से लड़ने वाले उपाय टीका लगाना इत्यादि लोग किस डर से मना कर देते हैं? सही उत्तर है शीतला के कारण। भारत दुर्देव किसे पान का बीड़ा देता है? भारत दुर्दशा नाटक का खलनायक है भारत दुर्देव और पान का बीड़ा देता है रोग को। दुनिया में हाथ पैर हिलाना नहीं अच्छा, मर जाना पे उठ के कहीं जाना नहीं अच्छा, इस गीत की प्रकृति क्या है? इस गीत की प्रकृति गजल है। दुनिया में हाथ पैर हिलाना नहीं अच्छा, मर जाना पे उठ के कहीं जाना नहीं अच्छा, उपरोक्त गीत नाटक के चौथे अंक में कौन गाता है? तो आलस्य गाता है। त्वंगरी बलिदिस्त न बमाल का अर्थ क्या है? सही उत्तर है अमीर हृदय से है, धन से नहीं है। प्रश्न है अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलुका कह गए सबके दाता राम, यह किसका कथन है? भारत दुर्दशा नाटक में यह कथन आलस्य का है। जो पढ़तव्यम सो मर्तव्यम, जो न पढ़तव्यम सो भी मर्तव्यम, तब फिर दंत कटाकट किम कर्तव्यम, यह किसका कथन है? यह कथन आलस्य का है। जो पढ़तव्यम सो मर्तव्यम, जो न पढ़तव्यम सो भी मर्तव्यम, तब फिर दंत कटाकट किम कर्तव्यम, भारत दुर्दशा नाटक में यह आलस्य पात्र का कथन है। पढ़ने वाला भी मरता है, जो नहीं पढ़ता है वह भी मरता है, तब फिर दांत बजाने से क्या लाभ, अर्थात परिश्रम करना व्यर्थ है। भारत दुर्दशा का प्रमुख कारण ये आलस्य भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बताया है। इसी संदर्भ में आलस्य पात्र से इस संवाद को कहलवाया गया है। सांवली सी स्त्री, लाल कपड़ा, सोने का गहना, पैरों में घुंघरू, यह किसके रूप का चित्रण है? यह चित्रण मदिरा का है। भारत दुर्दशा में मदिरा को किसकी कन्या माना गया है? सही उत्तर है भगवान सोम की कन्या है मदिरा। देवताओं द्वारा मदिरा को क्या कहा जाता है? देवताओं द्वारा मदिरा को सूरा कहा जाता है। मदिरा के संदर्भ में कौन सुमेलित नहीं है? हिंदू के संदर्भ में सोमपान, बौद्ध विराचमन, मुसलमान जो है शराबित हुरा कहते हैं और क्रिस्तान रम कहते हैं। तो सही उत्तर है यहाँ पर रम, क्रिस्तान। यहाँ कह रहा है कौन सुमेलित नहीं है, कौन मैच नहीं कर रहा है। पर जो क्रिस्तान है बाप्टाइजिंग वाइन कहते हैं। यहाँ पर क्रिस्तान जो है, क्रिश्चियन जो है इस नाटक में आया है बाप टैजिग वाइन कहते हैं। और मुसलमान जो है शराबे तहुरा कहते हैं। बौद्ध में विराचमन कहा जाता है मदिरा को, और हिंदी में सोमपान कहा जाता है। हिंदू, बौद्ध, मुसलमान और क्रिस्तान, इन चारों में किसकी प्रेम मूर्ति विराजमान है? यह किसका कथन है? यह कथन मदिरा का है। भारत दुर्देव मदिरा को आदेश देता है कि भारत को बर्बाद करने के लिए, तो मदिरा कहती है कि हिंदू, बौद्ध, मुसलमान, क्रिस्तान, क्रिश्चियन, इन सारों में मदिरा जो शराब है वह विराजमान है। दूध सुरा दधिहु सुरा सुरा अनधन सधाम, वेद सुरा ईश्वर सुरा सुरा स्वर को नाम, यह गीत किसने गाया है? इस गीत को गाने वाली पात्र है मदिरा। मदवा पीले पागल जीवन बीत्यो जात, बिनु मद जगत सार कछु नहीं मान हमारी बात। ऐसी सिद्धि छोड़ी मन मूरख काहे ठोकर खात। इस गीत में किसके नुकसान को बताया गया है? इस गीत में मदिरा के नुकसान को बताया गया है। मदवा पीले पागल जीवन बीत्यो जात, बिनु मद जगत सार कछु नहीं मान हमारी बात। इस गीत को, इस गीत में कौन सा राग है? इस गीत में काफ़ी और धनाश्री का मेल है। राग का नाम है काफ़ी और धनाश्री, दोनों का संयोग है इस गीत में। जय जय कलयुग राज की, जय महामोह महाराज की, उपर्युक्त गीत किसके द्वारा गाया जाता है? सही उत्तर है अंधकार के द्वारा गाया जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने नाटक भारत दुर्दशा में अज्ञान और जड़ता के प्रतीक के रूप में किस पात्र को प्रस्तुत किया है? सही उत्तर है अंधकार को प्रस्तुत किया गया है अज्ञान और जड़ता के प्रतीक के रूप में। भारतेंदु ने चोर, उलूक और लंपटों का एकमात्र जीवन किसे कहा है? सही उत्तर है अंधकार को कहा है। पर्वतों की गुहा, शोकितों के नेत्र, मूर्ख के मस्तिष्क में किसका निवास होता है? सही उत्तर है अंधकार का निवास होता है। आध्यात्मिक और आधिभौतिक किसके दो स्वरूप हैं? भारत दुर्दशा नाटक में आध्यात्मिक और आधिभौतिक अंधकार के दो स्वरूप हैं। नाटक के कौन से अंक में एक सात सदस्यीय कमेटी की बैठक होती है? सही उत्तर है पांचवें अंक में, जो बैठक जो किताब खाना है। सात सदस्यों की कमेटी में कौन शामिल नहीं था? सात सदस्यों की कमेटी में भारत शामिल नहीं था।
सभा किसके कारण भंग हो जाती है? सही उत्तर है अंधकार के कारण भंग हो जाती है। सभा के सदस्यों को डिसलॉयल्टी के द्वारा किस एक्ट के तहत पकड़ा जाता है? सही उत्तर है इंग्लिश पॉलिसी एक्ट के तहत पकड़ा जाता है। भारत भाग्य पात्र का प्रवेश नाटक के किस अंक में होता है? सही उत्तर है छठे अंक में होता है। जागो जागो रे भारत भाई, इस गीत को कौन गाता है? इस गीत को गाता है भारत भाग्य। जागो जागो रे भारत भाई, यह गीत किस अंक में है? यह गीत छठे अंक में है। जागो जागो रे भारत भाई गीत में कौन सा राग है? इस गीत में चैती गौरी राग है। भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार विद्या का सूर्य का किस दिशा में उदय होता है? विद्या का जो सूर्य है वह पश्चिम दिशा में उदय होता है। भारत दुर्दशा नाटक के अंत में कौन अपनी छाती पर कटार से आघात कर लेता है? सही उत्तर है भारत भाग्य। अथक प्रयास के बाद भी जब भारत नहीं उठता है तो भारत भाग्य क्या करता है? यह छठे अंक में यह दृश्य है कि जब प्रयास करता है भारत को उठाने के लिए भारत भाग्य जब नहीं उठता है तो वह आत्महत्या कर लेता है अपनी छाती पर कटार से आघात कर। हिंदी साहित्य में आधुनिकता के अग्रदूत किसे कहा जाता है? आधुनिक हिंदी साहित्य में आधुनिकता के अग्रदूत भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह किसे कहा जाता है? आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिता गोपाल चंद्र ने किस नाटक की रचना की? भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिता का नाम है गोपाल चंद्र। उन्होंने नहुष नाटक की रचना की। आधुनिक हिंदी काव्य का वैतालिक किसे कहा जाता है? सही उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। हिंदी काव्य का वैतालिक का मतलब है जागरण का संदेश सुनाने वाला। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने शेक्सपियर के नाटक मर्चेंट ऑफ वेनिस का हिंदी अनुवाद किस नाम से किया है? सही उत्तर है दुर्लभ बंधु के नाम से किया है। मर्चेंट ऑफ वेनिस का हिंदी रूपांतरण दुर्लभ बंधु के नाम से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है। कथन से यह प्रश्न है, हिंदी नई चाल में ढली, यह किसका कथन है? यह कथन भारतेंदु हरिश्चंद्र का है।
तदीय समाज की स्थापना किसे तदीय समाज की स्थापना किसने की? तदीय समाज की स्थापना भारतेंदु हरिश्चंद्र ने की। सवा और अंतिम प्रश्न है, हिंदी लेखकों की समस्या समाधान के लिए कविता वर्धनी सभा की स्थापना किसने की? सही उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने की। कविता वर्धनी सभा की स्थापना भारतेंदु ने हिंदी लेखकों की समस्या समाधान के लिए की। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। यदि चैनल पर पहली बार आए तो hindi parakh को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। नमस्कार।